हेलो फ्रेंड्स वेलकुम बैक टो मैं चैनल चलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि हम घर पे होटल या रेस्प्रेन स्टायल कडाई पनीर कैसे बना कर त्यार कर सकते हैं और यह खाने में बहुत ही मजदर बनता और सब को बहुत ही पसंद आता है चलिए इस कडाई पनीर को हम बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले इसे मेन वह है वह मसाला bet I! WHi2 दिटा यहां पर दो चमच के करीब सूखा धन्या ले लिए एं और governed एक चमच इसमें हम जीरह डाल देंगे डालकर सभी चीज़ों को हम रोस्ट करेंगे और ऐसको हम 2-3 मिन तक इस तरह से रोस्ट करते रहेंगे, जब इनका हलका सा color change हो जाएगा तो इसमें हम एक liaison के करीब कुसूरी मेथी डालेंगे कुसूरी मेथी रोस्ट, बहुत कम्रों ताइम नेत्ज है, इसको हम सिर्फ 20 से 30 सेकंड तक ही पकाएंगे तो सारे मसाले हमारे यहां पर रोस्ट हो चुकी हैं तो चलिए इनको हम निकाल लेंगे तो इन मसालों को हम ग्राइंड इकजार में निकाल देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद सारे मसाले हम इस तरह से ग्राइंड कर ल जालेंगे और साथ ही इसमें हम अधरक के टुकड़े डाल देंगे चार पांच कलियां इसमें अ दाल कर मिल हमने के लिए इसकी दो main चीज़े हैं इसके सब्सक्राइब माला तो घ्रेवी का टेक्स्ट्र बढ़ीं अएगा तो खाने में बहुत ही टेश्ची लगेगी तो gravy का texture बढ़ी जाने के लिए इसमें हम थोड़े से कजू डाल देंगे और साथ ही इसमें हमम अगरे जिसके साथ texture बहुत ही बढही आता है और थोड़े सा पानी डाल देगे और पानी डालकर धक्कन दे देंगे और प्यास और टमाटर को हम सोफ्ट होने तक पका लेंगे और थोड़ी देर के बाद हम धक्कन को हटा देंगे तो प्यास और टमाटर जो है वो हमारे सोफ्ट हो चुके है ग्यास का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इनको हम थोड़े ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद ही इनको हम ग्राइंड करेंगे तो इनको अब हम ग्राइंडिंग जार में निकाल लेंगे और ग्राइंडिंग जार में निकाल कर इनको हम ग्राइंड करेंगे तो गरम गरम इसको बिल्कुल भी grind मत करें, थोड़ा सा थंडा होने के बाद ही grind करें तो अब हम उसी कड़ाइ में एक बार फीट से घी डाल देंगे और इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और जीरे को हम हलका सा fry होने देंगे जीरा हमारा fry हो चुक है तो इसमें हम बिल्कुल बारी कटा हुआ लेसन डाल देंगे और लेसन को भी हम हलका सा fry करेंगे और इसका हम color change होने तक इसको हम पकाएंगे तो ये लिए लेसन का जो color है वो भी change हो चुक है तो इसमें अब हम grind किया हुआ मसाला डाल देंगे और मसाला डाल कर इसको हम एक बर अच्छी तरह से चला लेंगे और इसमें अब हम जिस जार में हमने मसाला grind किया था उसमें थोड़ा सा पानी डाल लिया और पानी डाल देंगे इसमें हम और पानी डाल कर एक बर फिर से हम इ में खड़े मसाले डाल दूँगी और इसमें आप में तेस्ट के अकोर्डिंग नमक डाल दूँगी तेस्ट के अकोर्डिंग इसमें हम लाल मिस्ट पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे और एक फिंच के करीब इसमें हम हल्दी डाल देंगे और डालकर इनको हम अच्छी तरह से चला लेंगे तो इसके उपर अब हम धक्कन देंगे और धक्कन देकर ग्रेवी को हम 5-7 मिनिट तक मीडियम फ्लेम पे इस तरह से पकने देंगे तो धक्कन को हम हटा देंगे तो यह देखिए इसके उपर बहुत ही बढ़िया कलर आ चुक है तो खड़ाइपनी की ग्रेवी हमारी बनकर तयार हो चुकी है तो अब हम यहाँ पे एक पैन ले लेंगे और पैन में हम एक चमच के क्रीब घी डाल देंगे और खी के गरम होने के बाद इसमें हम कटे हुए प्यास और शिमला मिच डाल देंगे और हलका सा इनको हम फ्रा पनीर के जो पीसिज है उनको डाल देंगे तो पनीर के पीसिज मैंने इसमें डाल दी है तो डालने के बाद इनको भी हम एक से दो मिनिट तक इसी तरह से फ्राइप कर लेंगे तो ये लिजिए दो मिनिट हो चुके हैं तो ग्यास का फ्ले मैंने यहां पर बंद कर दिये प्याज शिमला मिच और पनीर को मैंने ग्रेवी में डाल दिये और ये देखिए इसका जो टेक्शर है वो बहुत ही बड़िया आ चुका है और देखने में ये बहुत ही बड़िय बनी है तो इसके उपर अब हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे और कसूरी मेथी डाल कर कसूरी मेथी को हम सबजी में अच्छी तरह से मिला देंगे और इसके उपर अब हम थोड़ी सी क्रेम डाल देंगे अगर आपके पास क्रेम अवेलेबल नहीं है तो आप क्या कर सक आप मलाई लें उसको खलका सा फेंट कर पतला कर लें और आप इसको सबजी में डाल सकते हैं उसके साथ भी सबजी खाने में बहुत टेस्टी लगेगी तो डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से फिर से चला लेंगे और यह लिजिए हमारा होटल रेस्टोरेंट स्टाइल जासा बढ़ाई भी बन कर तयार हो चुक है जो खाने में बहुत ही टेस्टी बन है तो आप भी कीजिए ट्राइए होग करती हूं वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो को लाइक जूर कीजिए वीडियो को जारा से जारा शेयर करना मत भूलिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राब जूर कीजिए आप मेरी वीडियो को अपने फैमली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं चलिए अगली वीडियो को नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को जूर दबाएए ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके